Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. दोस्तों, आज की वीडियो में infytq final round preparation की सीरीज में हमारी सिक्स्थ या सेवन्थ नंबर की वीडियो है। इसी के साथ साथ यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा। इसी के साथ साथ आपको बताने वाला हूँ इस क्वेश्चन के बारे में जो कि 2021 जब हमारी एग्जाम थी ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये क्वेश्चन शायद हम पहली बार डिस्कस कर रहे हैं, शायद ही ये कहीं अपलोड हुआ हो, इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन को कंसिडर करा है, क्योंकि जितनी प्रैक्टिस हो सकती है हम उतनी प्रैक्टिस करेंगे, जितने क्वेश्चन हो सकते हैं हम उतने क्वेश्चंस करेंगे। तो ये क्वेश्चन लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस से रिलेटेड है और ये 2021 में पूछा गया है। लॉजिकल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, पूरा बताऊंगा, बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये क्वेश्चन को मैंने पीडीएफ में अटैच कर दिया है और ये पीडीएफ टेलीग्राम पे भी शेयर हो जाएगी और नीचे आपको ब्लॉग में भी मिलने वाली है, ठीक है। लिंक पे, ब्लॉग की लिंक पे जाके आप देख सकते हैं। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि हमको एक non empty string in string दी है containing only lower case alphabet, ठीक है। हमें एक स्ट्रिंग दे रखी है और उसमें क्या है, लोअर केस अल्फाबेट है, ठीक है। सारे जो अल्फाबेट है वो सब लोअर केस है। एंड अब हमें क्या करना है, एंड हमें आउटपुट प्रिंट करवाना है, तीन आउटपुट प्रिंट करवाना है लॉजिक बेस्ड तीन लॉजिक के ऊपर। देखिए, हमें एक स्ट्रिंग दे रखी है, जैसे मान लीजिए ये एग्जांपल के लिए तीन स्ट्रिंग दे रखी है। यहाँ पे हमारे पास पहली कंडीशन है, यहाँ पे हमारे पास दूसरी कंडीशन है और यहाँ पे हमारे पास तीसरी कंडीशन है, क्योंकि हमको आउटपुट को प्रिंट करवाना है इन तीन लॉजिक के बेसिस पे, ठीक है। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, Identify and print the longest subsequence of at least three alphabet between vowel and consonant possible from in string. ये जो स्ट्रिंग है ABC, ये हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, इससे जितने पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन सकते। कॉम्बिनेशन से मेरा मतलब है कि वोवेल्स और कंसोनेंट के बीच में। वोवेल्स क्या हुए, ए ई आई ओ यू, ठीक है दोस्तों, ए ई आई ओ यू, और जितने भी रेस्ट रहते हैं वो कंसोनेंट रहते हैं। अब हमें क्या करना है, इससे हमें एटलीस्ट तीन अल्फाबेट के बीच में लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस बनानी है जो कि तीन से बड़ी होनी चाहिए, और सब सीक्वेंस किसी से भी स्टार्ट हो सकती है, वॉवेल और कंसोनेंट से। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, हम इसमें लेफ्ट टू राइट चल सकते हैं। उन्होंने यहाँ पे बताया कि कोई दिक्कत नहीं है। इसी के साथ साथ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, सेकेंड कंडीशन उन्होंने ये दी है कि मान लीजिए मेरे पास बहुत सारी कंडीशन आ गई, जैसे ए बी सी, फिर सी बी ए, फिर बी ए सी, बहुत सारी कंडीशंस आ गई, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इतने बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन जाएंगे ऐसे तो, तो उसमें क्या करवाना है हमको, हमको आइडेंटिफाई करवाना है, हमको प्रिंट करवाना है उसकी वैल्यू जिसका हाईएस्ट सम आस्की वैल्यू का हो अल्फाबेट का। मतलब यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर वैल्यूज है इनकी जो आस्की वैल्यू होगी उसका हमें सम प्रिंट करवाना है जिस स्ट्रिंग का सम ज्यादा आएगा आस्की वैल्यू का, हमें उसको प्रिंट करवाना है, ठीक है। तो ये बेसिक सा लॉजिक है इस क्वेश्चन का। और अब इसमें थर्ड पॉइंट ये भी है एक कि मान लीजिए यहाँ पे थर्ड पॉइंट उन्होंने बताया है कि अगर कोई भी सब सीक्वेंस नहीं बन रहा है, मतलब जैसे कि मैंने एक स्ट्रिंग ली, मैंने एक स्ट्रिंग ली और उसका कोई भी सब सीक्वेंस नहीं बन रहा है जो कि हमारी ऊपर हमारी फर्स्ट कंडीशन को फॉलो कर रहा हो कि उसमें कुछ ये सब चीजें आ रही है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक अपर केस लेटर प्रिंट करवाना है हमको जिसका नाम है एक्स, ठीक है। हमें एक्स प्रिंट करवाना है। उन्होंने यहाँ पे बताया कि हमें एक्स जो है वो प्रिंट करवाना है अपर केस में। अब यहाँ पे एजम्पशन में उन्होंने ये दे रखा है कि यहाँ पे सिर्फ एक ही लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस होगा जिसका हाईएस्ट सम होगा आस्की वैल्यू ऑफ इट्स अल्फाबेट, उसके अल्फाबेट का हाईएस्ट आस्की वैल्यू। अब आपको दोस्तों ध्यान रखना है, ये थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे तीन कंडीशन दे रखी है, ठीक है। हम यहाँ पे अच्छे से इसे देखते हैं कि किस टाइप से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, हमें इनपुट फॉर्मेट में स्ट्रिंग को जो है इनपुट स्टैंडर्ड स्ट्रीम से लेना और आउटपुट फॉर्मेट में आउटपुट स्ट्रीम है। अब सैंपल इनपुट में हमें क्या दिया रखा है, ग्रेटनेस दिया रखा है, ठीक है। हमें ग्रेटनेस यहाँ पे सैंपल इनपुट में दिया है सारे लोअर केस में, और हमारा सैंपल आउटपुट ये आ रहा है। कैसे, एक्सप्लेनेशन समझिए। For the input greatness the possible longest sub sequence of alphabet alternating between vowel and consonant are. यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये ग्रेटनेस है। अब ये ग्रेटनेस के बीच में जितनी भी पॉसिबल, uh, लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस स्ट्रिंग हो सकती है जो कि तीन से बड़ी है, ठीक है। यहाँ पे ऐसी आठ बनी है टोटल। देखिए ध्यान से ये कैसे बन रही है, आपको सिर्फ यहाँ पे एक बात ध्यान रखनी है, ठीक है। ये जैसे हमें क्या दिया है, ग्रेटनेस दिया है, तो आपकी जो लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस है, ठीक है, लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस है वो वॉवेल से भी स्टार्ट हो सकता है, वो कंसोनेंट से भी स्टार्ट हो सकता है, और आपको ये देखना है कि एटलीस्ट थ्री अल्फाबेट उसमें होने ही चाहिए अगर कोई भी कॉम्बिनेशन बन रहा है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉवेल्स, मतलब आपको समझ आया कि यहाँ पे वॉवेल्स और कंसोनेंट जो है वो अल्टरनेट चल सकते हैं। यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, वॉवेल्स और कंसोनेंट जो है वो इन स्ट्रिंग से बनाने हैं और वो चल सकते हैं, मतलब अल्टरनेट रह सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अल्टरनेट बन रहा है। अब यहाँ पे देखिए जी ई टी, अब यहाँ पे अगर आप गेट की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या है, ये वॉवेल है, ये कंसोनेंट से स्टार्ट हुआ है, ये वॉवेल से स्टार्ट नहीं हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे वॉवेल आया, फिर कंसोनेंट आया, फिर वॉवेल आया, फिर कंसोनेंट आया। अब ये आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कंसोनेंट आया, फिर वॉवेल आया, फिर कंसोनेंट आया, फिर वॉवेल आया, फिर कंसोनेंट आ गया। ए ई आई ओ यू ये सब वॉवेल्स है, बाकी सब कंसोनेंट है। यहाँ पे ये क्या आया, कंसोनेंट आया, फिर वॉवेल आया, फिर कंसोनेंट आया, फिर वॉवेल आया, फिर कंसोनेंट आया। ये ऐसे अल्टरनेट चल रहा है। तो आपको यहाँ पे लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस यहाँ पे बता दी गई है, ठीक है, वॉवेल्स और कंसोनेंट के बीच में।
तो यहाँ पे इस टाइप से है। अब यहाँ पे ऐसी तो बहुत सारी बन सकती है, मतलब कितनी ही सारी यहाँ पे बन जाएगी। जैसे यहाँ पे आठ बन रही है, ठीक है, यहाँ पे आठ बन रही है, यहाँ पे बारह भी बन सकती है, पंद्रह भी बन सकती है, बहुत सारी बन सकती है। अब इसमें से हमें क्या करना है, आपको मैं यहाँ पे बताऊं कि जब यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे लॉन्गेस्ट सब सीक्वेंस, जिसका जो हाईएस्ट सम होगा आस्की वैल्यू का उसके अल्फाबेट के, मतलब ये जो सेकंड वाली स्ट्रिंग है ना, जब इसका आप सम निकालेंगे आस्की वैल्यू का पर्टिकुलर, तो इसका जो सम आएगा वो 547 आएगा। हेंस आउटपुट हमारा यही होगा, क्योंकि आप बाकी सबका निकाल के देख लीजिए, यहाँ पे इसी का सम ज्यादा आ रहा है। ये पर्टिकुलर लॉजिक है। और एक और बात, तीसरा पॉइंट क्या था, ये जैसे यहाँ पे हमें एक सैंपल आउटपुट इनपुट दिया है ये, अब इसका कोई मतलब नहीं, हम हम इसे बुलाए भी क्या, ये तो कुछ मतलब वो भी नहीं है, के जी ओ आई ए यू इस टाइप से उन्होंने दिया है। अब हमें यहाँ पे अल्टरनेट निकालना है, तो यहाँ पे कोई भी सब सीक्वेंस नहीं बन सकता है, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी ऐसा अल्टरनेट नहीं आ रहा है जो कि हमारी फर्स्ट कंडीशन को सेटिस्फाई करे इनपुट के लिए। तो यहाँ पे ना तो एटलीस्ट तीन अल्फाबेट आ रहे हैं वॉवेल और कंसोनेंट के बीच में, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके लिए हमें कुछ नहीं करना है, हमें सिंपल सा एक आउटपुट प्रिंट करवाना है एक्स, क्योंकि हमारे पास अगर एटलीस्ट तीन अल्फाबेट नहीं आ पा रहे हैं वॉवेल और कंसोनेंट के बीच में, तो हमें एक्स प्रिंट करवाना है। So let's move on to the logic. अब लॉजिक क्या है, ध्यान से समझिए। सबसे पहले हमने यहाँ पे इनपुट लिया, ठीक है, इनपुट में हमारी स्ट्रिंग आ गई। उसके बाद हमने कंसोनेंट की कंसोनेंट लिया, फिर हमने वॉवेल्स के लिए लिया, और यहाँ पे हमने वॉवेल्स बता दिए ए ई आई ओ यू, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे स्ट्रिंग की जो वैल्यू है, ठीक है, वो चेक कर रहे हैं वॉवेल में कि स्ट्रिंग की जो फर्स्ट वैल्यू है, ठीक है, जीरो इंडेक्स की जो वैल्यू है वो वॉवेल में है कि नहीं। अगर है तो उसको वी वी टी को वन से बढ़ा दो, जो वॉवेल है उसको वन से बढ़ा दो, ठीक है। अब ये कब तक कंडीशन चलती रहेगी, अगर मान लीजिए वो नहीं है तो एल्स पार्ट पे गए और सी टी को वन से बढ़ा दो कि वो कंसोनेंट से स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि हमें ये चीज समझानी ही पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना है कि हमें ये हमें ये चीज जो है वो समझानी ही पड़ेगी कि जैसे मान लीजिए मेरा कुछ भी स्टार्ट हो रहा है, जैसे एक्स वाई मान लीजिए कि हमारा स्टार्ट हो रहा है एक्स ए जेड, ठीक है, तो ये कंसोनेंट, ये कंसोनेंट और ये वॉवेल, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम कंडीशन चेक करें, क्या ये एक्स जो है ये वॉवेल है, ये वॉवेल नहीं है, मतलब ये स्टार्ट नहीं हो रहा है, ये कंसोनेंट स्टार्ट हो रहा है। तो इसके लिए हमने यहाँ पे कंडीशन लगाई, वो वैल्यू देख रहा है। फिर हमने यहाँ पे अरे लिया, क्योंकि अरे इसलिए लिया, अभी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि हमने अरे क्यों लिया है, क्योंकि जितनी भी हमें आस्की वैल्यूज है उनको सबको अपेंड करना पड़ेगा एक एक बार करके, और हमें सारी कंडीशन चेक करनी है। आई की वैल्यू जीरो इनिशियलाइज कर रहे हैं और लेंथ में हम क्या कर रहे हैं, लेंथ ले रहे हैं यहाँ पे पूरी उसकी स्ट्रिंग की, ठीक है, क्योंकि हमें आगे काम आने वाली है। अब यहाँ पे हमने एक वाइल लूप लगाया। अब वाइल लूप में क्या देख रहे हैं हम, वाइल लूप में क्या देख रहे हैं कि अगर हमारी जो वैल्यू है, मतलब आपको यहाँ पे सिर्फ एक बात ध्यान रखनी है दोस्तों, यहाँ पे आपको ऐसी कंडीशन चेक करनी है। देखिए कंडीशन आपको क्या चेक करनी पड़ेगी, अब ग्रेटनेस थी, ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ग्रेटनेस थी। अब ग्रेटनेस की कितनी सारी ये पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन गई। तो सबसे पहले हमने क्या बनाया, इसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन बने कि हमने कंडीशंस लगाते गए, यहाँ पे हम कंडीशंस लगा रहे हैं और इसके पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बना रहे हैं। उसके बाद हम ये कर रहे हैं कि अब हमारे पास इतनी सारी सारी सब स्ट्रिंग्स आ चुकी है, अब उसमें से हमें आस्की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, उनके सम निकालना है आस्की वैल्यू का। तो उसके लिए हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, अरे में वैल्यू को अपेंड करवा रहे हैं। जो हमारी मैक्स वैल्यू होगी वो अरे में अपेंड होगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने वीटी के लिए कंडीशन लगा रखी है कि जो हमारा वीटी है, मतलब हमारा वॉवेल्स के टर्म्स में, उसके लिए हमने कंडीशन लगा रखी है। उसके बाद हमने यहाँ पे कुछ इफ एल्स इसलिए लगा रखे हैं कि जिससे हमें पता चल सके कि अगर हमारी वैल्यू वीटी के लिए सही नहीं है तो वो कम से कम जो रहे वो सीटी में स्टोर हो जाए। इसी के साथ साथ आप यहाँ पे ये कंडीशन देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमने ये लॉजिक इसलिए लगाया है क्योंकि हमें यहाँ पे सारी वैल्यूज़ को आइडेंटिफाई करना है। मतलब हमारे पास बहुत सारी वैल्यूज़ आ गई, अब हम कुछ नहीं कर रहे हैं, अब हम इनका एक एक का पर्टिकुलर सम करवाएंगे और इनकी आस्की वैल्यू देखेंगे, जिनकी आस्की वैल्यू मैक्स हुई, ठीक है, उसको हम अरे में क्या कर देंगे, अपेंड कर देंगे, ठीक है। हम यहाँ पे सिर्फ ये ही लॉजिक लगा रहे हैं इस पूरे लूप्स में। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, हमने यहाँ पे अरे लिखा, उसमें मैक्स आ जाएगा। और अगर हमारी लेंथ जो है माई न्यू की, अब ये, ये यहाँ पे माई न्यू हमने क्यों बना रखा है, माई न्यू से हम ये कर रहे हैं कि हमारा जो भी पूरा, मतलब यहाँ पे हमारी जो भी स्ट्रिंग आएगी, ठीक है, हमारी जो भी स्ट्रिंग यहाँ पे आने वाली है उसमें जो सारी वैल्यूज है, जैसे जो हमारी यहाँ पे नई स्ट्रिंग आई है, तो अगर उसकी नई स्ट्रिंग जो है वो लेस है थ्री से, तो हमें प्रिंट करवाना है एक्स, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी स्ट्रिंग्स ऐसी आती रहेगी, इनपुट में हम बहुत सारी चीज़ें देंगे, ठीक है, तो इनपुट में देंगे तो उसके लिए प्रिंट करवाना है एक्स, नहीं तो प्रिंट करवा दो माई न्यू। तो ये माई न्यू में जब जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, मतलब कि माई न्यू में मैक्स हो जाएगा अरे की वैल्यू, फिर सी टी की वैल्यू वन, फिर वी, अरे में सारी वैल्यू अपेंड हो जाएगी। अगर ये वाला एल्स इफ और एल्स नहीं चलता है तो फिर हम एल्स में लगा के इफ और एल्स ये चला सकते हैं, ठीक है। तो ये कंडीशन है, आपको इस टाइप से ध्यान देना है। जब यहाँ पे आप ग्रेटनेस डालेंगे इनपुट में तो इस टाइप से आपका आउटपुट आ जाएगा, क्योंकि इसकी आस्की वैल्यू ज़्यादा है। और अगर आप इस टाइप से डालेंगे जिसके कोई भी कॉम्बिनेशन नहीं बन रहे तो एक्स। आप इसे यहाँ पे भी चला सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे ग्रेटनेस करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आउटपुट आ चुका है। तो इसी टाइप से आपको लॉजिक लगाना है। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। इसी के साथ साथ इसमें कोई भी डाउट है मुझसे comment section में पूछ सकते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, प्रीवियस बार पूछा गया है दो स्लॉट्स में। इसी के साथ साथ आप इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लीजिए, डाउट आ रहा है पूछ लीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching the video.